हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम लोग RRB PO clerk 2020 के बारे में बात करेंगे। previous year का कटऑफ भी देखेंगे और exam pattern कैसा होता है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने फॉर्म भरा है और नए हैं, जिन्हें बैंक के बारे में नहीं कुछ पता है, तो वो इस वीडियो को देख सकते हैं, उनके लिए फ्रूटफुल साबित होगा। तो चलिए आज हम लोग exam pattern से शुरू करते हैं। तो ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिस स्केल वन ऑफिसर, ये दो एग्ज़ाम होते हैं। ऑफिस असिस्टेंट तीन स्टेज में एग्ज़ाम होता है, प्रीलिमिनरी और मेंस। अगर ये दोनों आप क्वालिफाई करते हैं तो फिर क्लर्क लेवल जो ऑफिस असिस्टेंट है वो आप क्वालिफाई कर सकते हैं। बट स्केल वन ऑफिसर के लिए आपको प्री, मेंस और इंटरव्यू राउंड से होकर गुजरना पड़ेगा। प्री का जो एग्ज़ाम है वो दोनों में सेम है, देख सकते हैं। रीजनिंग है, numerical ability, reasoning and numerical, but number of question यहाँ देख सकते हैं फोर्टी फोर्टी है। टोटल जो है वो एट्टी है, यहाँ भी टोटल एट्टी है। और जो मैक्सिमम मार्क्स है वो फोर्टी फोर्टी है, टोटल मार्क्स एट्टी, यहाँ भी टोटल मार्क्स एट्टी, फोर्टी फोर्टी करके। और एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो जो है कि कंपोजिट टाइम जो है वो फोर्टी फाइव मिनट का दिया जा रहा है। मीन्स फोर्टी फाइव मिनट आपको एग्ज़ाम के लिए मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। और उसमें आपको एट्टी क्वेश्चन सॉल्व करना है। अगर आपने IBPS और एसबीआई का एग्ज़ाम दिया है तो आपको पता होगा कि ये सेपरेटेड टाइमिंग उसमें होता है, बट RRB में ऐसा कुछ नहीं होता। पैंतालीस मिनट का कंपोजिट टाइम है, आप इसी में आपको टोटल क्वेश्चन जितने आप सॉल्व कर सकते हैं वो आपको सॉल्व करना है। सिमिलरली स्केल वन ऑफिसर में भी सेम है, देख सकते हैं। बट मेंस एग्ज़ाम के बारे में देखते हैं। मेंस एग्ज़ाम जो ऑफिस असिस्टेंट का है उसमें, उसमें रीजनिंग आ जाता है, कंप्यूटर नॉलेज आ जाता है, जनरल अवेयरनेस आ जाता है, इंग्लिश और हिंदी। यहाँ देख रहे हैं आप इंग्लिश हिंदी, इनमें से आपको सिर्फ एक ही लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, या तो आप इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं या तो आप हिंदी। दोनों एग्ज़ाम आपको नहीं देना है, एक ही दोनों में से कोई आप दे सकते हैं। और लास्ट जो है वो है न्यूमेरिकल एबिलिटी, यानी टोटल जो है वो फोर सब्जेक्ट होंगे, इंग्लिश और हिंदी में कोई एक आपको चुनना होगा, ठीक है। तो फोर होगा। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन जो यहाँ है ये पिछले बार नहीं था, इस बार आ गया है। प्री में भी नहीं था, इस बार आ गया है। और नंबर ऑफ क्वेश्चन आप देख सकते हैं, रीजनिंग में फोर्टी, कंप्यूटर नॉलेज में भी फोर्टी, अवेयरनेस में भी फोर्टी, इंग्लिश या हिंदी जो भी आप रखेंगे इसमें भी फोर्टी फोर्टी, और न्यूमेरिकल एबिलिटी इसमें भी आपको फोर्टी, यानी टोटल जो क्वेश्चन है वो दो सौ है ना, हाँ टू हंड्रेड जो क्वेश्चन है टोटल होंगे, और जो मैक्सिमम मार्क्स है वो भी टू दो सौ है, दो सौ ही है। और यहाँ कंपोजिट टाइम जो है वो टू आवर का है। प्री में फोर्टी फाइव मिनट का था और इसमें टू आवर का है। उसी तरह स्केल वन में भी सेम है, रीजनिंग है, कंप्यूटर नॉलेज है, जनरल अवेयरनेस है, इंग्लिश हिंदी में कोई एक आपको चुनना होगा, क्वांटिटेटिव है, एप्टीट्यूड तो और नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें भी forty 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 और total question two hundred. Marks भी मार्क्स भी है, देखिए इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन फोर्टी है रीजनिंग में, बट मार्क्स जो है वो फिफ्टी है। कंप्यूटर नॉलेज में क्वेश्चन फोर्टी है बट मार्क्स ट्वेंटी है। इस तरह टोटल टू हंड्रेड मार्क्स का है और कॉम्पोजिट जो टाइम है वो टू आवर का है। ये स्केल वन ऑफिसर का है। तो स्केल वन ऑफिसर का अगर आप लोग मेंस क्वालिफाई करते हैं तो आपको फर्दर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब थोड़ा सा हम लोग ये जो मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन है इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे कि मीडियम ऑफ एग्ज़ाम क्या है। तो पिछला साल ऐसा कुछ नहीं था बट इस साल इंक्लूड किया गया है, बहुत ही अच्छा चीज़ है। तो इसमें है कि आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं या आप जिस स्टेट से फॉर्म फिलअप किया है, आपने फॉर्म भरा होगा तो आपने उसमें एग्ज़ाम स्टेट के बारे में फिलअप स्टेट के बारे में भरा होगा, तो आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उस स्टेट का एक लैंग्वेज है, ठीक है, और आप उस लैंग्वेज में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। जैसे जैसे अगर अगर आप बिहार से हैं तो बिहार से हैं तो आप बिहार के लिए जो यहाँ लैंग्वेज दिया हुआ है हिंदी और इंग्लिश, इसमें आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। अगर आप असम से हैं तो असम के लिए आप इंग्लिश, हिंदी और असमिया जो वहाँ का लोकल लैंग्वेज है उस पर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा चीज़ इंक्लूड किया गया है इस बार में आरआरबी में। इसी तरह हर स्टेट का अपना, जैसे आंध्र प्रदेश का तेलुगु में भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। पिछला साल ऐसा कुछ नहीं था बट इस साल से ये ऐसा इंक्लूड किया गया है, क्योंकि ये लोकल लेवल पे एग्ज़ाम है तो ये ज़रूरी भी था। तो इस तरह से बहुत सारे लोग अब लोकल लैंग्वेज में भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। अब हम लोग कुछ देख लेते हैं कि पिछला साल मतलब टोटल क्वेश्चन तो 80 है, मार्क्स भी 80 है, यानी 80 मार्क्स में जो कट ऑफ जाता है वो कितने जाता है। तो हम लोग प्री और मेंस दोनों का कट ऑफ देखेंगे कि प्री में कैसा कट ऑफ जाता है और मेंस में। तो हम लोग पिछला साल का कट ऑफ देखते हैं। ये मैंने कुछ लिया है RRB clerk pre cut off twenty ninety, यानी कि आरआरबी क्लर्क जो ऑफिस असिस्टेंट था उसका मैंने लिया है। तो मैंने यहाँ स्टेट लिख के रखा है, स्टेट जैसे आंध्र प्रदेश। तो आपने देखा था टोटल 80 मार्क्स का एग्ज़ाम था, प्री का एग्ज़ाम, ये प्री का मैंने कट ऑफ लिया है। तो आंध्र प्रदेश 71.5 टोटल जो मार्क्स थे वो 80, 71.5, यानी कि एग्ज़ाम में कुल समझ सकते हैं कि कितना कंपटीशन है। और इस हिसाब से आप ये भी समझ सकते हैं कि एग्ज़ाम का लेवल क्या होगा, एग्ज़ाम में किस टाइप के क्वेश्चन होंगे। बच्चे 71.5 तक सॉल्व करके आते हैं, उससे ज़्यादा भी, क्योंकि ये तो एवरेज कट ऑफ माना जाता है, तो स्टूडेंट 80 में 80 आउट ऑफ 80 भी करके आते हैं। तो इस तरह से देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश 71.5 है, आसाम 64 है, बिहार 74 है, छत्तीसगढ़ 75.5, गुजरात 63.25, हरियाणा 76, हिमाचल प्रदेश 71, झारखंड 58.5, कर्नाटका 65.25, Kerala 75, MP 68.25, Maharashtra 69.25, Odisha 73.75, Punjab 77.50, Rajasthan 75.25, Tamil Nadu 68, Telangana 68.5, Tripura 71.25, Uttar Pradesh 74, Uttarakhand 76.75 और वेस्ट बंगाल 74.75। तो ये जो कट ऑफ है, आप समझ सकते हैं कि 80 में हम इतना अपने स्टेट से लाएंगे तो ही हम क्वालिफाई कर पाएंगे प्री का एग्ज़ाम, तब हमें मेंस देने के लिए मिलेगा। तो ये क्लर्क था। देखिए एग्ज़ाम मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से बात किया है। एग्ज़ाम जो होता है क्लर्क का, उसमें आप 80 आउट ऑफ 80 भी स्कोर कर सकते हैं। ये डुएबल है, ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है, ठीक है। आप ऐसा मत सोचिए कि 80 में 71 कैसे स्कोर किया जा सकता है, बिल्कुल पॉसिबल है। आप इस चैनल से कनेक्टेड रहिए और इस चैनल में मैंने बहुत सारे स्टार्ट मैंने किया है और मैं करने वाला हूँ। मैंने हर टॉपिक पे जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं, मैंने उस पर बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कराना शुरू किया है। आप वीडियो को देखिए, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। और जितने भी beginners हैं जिनका प्री नहीं निकलता, स्पेशली प्री जिनका नहीं निकलता है, वो वीडियो को ज़रूर फॉलो करें ताकि निकाल सकें। ये मैंने RRB PO का भी मैंने प्री और मेंस का लिया है 2019 का, पिछला साल का। तो इसमें मैंने कट ऑफ देख सकता हूँ। आंध्र प्रदेश 58.5, आसाम 41.5, बिहार 58, छत्तीसगढ़ 55.5, गुजरात 43, हरियाणा 64.5, हिमाचल प्रदेश 59.75, जम्मू एंड कश्मीर 55.25, झारखंड 59.5, कर्नाटका 46.25, Kerala 61, MP 54.7, Maharashtra 56, Punjab 63.5, Orissa 55.75, Rajasthan 58.5, Tamil Nadu 55.25, Telangana 54, UP 58.75, Uttarakhand 65 and West Bengal 55.25। तो ये प्री का है। देख आप देख सकते हैं कि क्लर्क में कट ऑफ 70 तक जा रहा था, बट ये पीओ लेवल है, तो पीओ लेवल माना जाता है थोड़ा सा टफ आता है एग्ज़ाम, तो इसलिए इसका कट ऑफ 60 के पार किसी किसी स्टेट में गया है, जैसे हरियाणा का 64 है और केरला का 61 है, पंजाब 63.5, तो 65 उत्तराखंड में है। तो देख सकते हैं आप कि इसका लेवल क्लर्क के लेवल से थोड़ा हाई होता है, इसलिए कट ऑफ भी हाई जाता है। और ये डिपेंड करता है वैकेंसीज पे भी, तो वैकेंसी कहीं ना कहीं उस स्टेट का ज़्यादा या कम रहा होगा, तो इस वजह से ये है। मेंस का कटअप भी देख सकते हैं। मेंस के बारे में हम लोगों ने देखा था कि मेंस में टोटल जो मार्क्स थे वो 200 का था, तो 200 में हमें 71.81 मार्क्स लाना है। चूँकि ये R R B P O level का है तो seventy, seventy nine point eight five अगर हम आंध्र प्रदेश स्टेट से लाते हैं तो सिर्फ हम क्वालिफाई होते हैं इंटरव्यू देने के लिए, ना कि सिलेक्शन के लिए। तो बहुत लोगों के मन में ये रहता है कि अगर हम 79 अगर क्रॉस कर जाएं तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। जी नहीं, आपको इंटरव्यू को भी क्वालिफाई करना होगा। और अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं तो मेंस से आपको प्लस ट्वेंटी मार्क्स एवरेज आपको लेके चलना होगा, तभी आप एग्ज़ाम ओवरऑल क्लियर कर पाएंगे, अदरवाइज़ आप इंटरव्यू में रह जाएंगे। तो that's all in my video. और इसी तरह आप लोग मेरे वीडियो को देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ताकि मैं इस तरह के कंटेंट लाया करूँ आप लोगों के लिए। और मैंने एक सीरीज़ शुरू किया है R R B P O clerk को लेके, तो इसमें मैंने बहुत सारे अर्थमेटिक, क्वांट और रीजनिंग के मैं क्वेश्चंस डेली अपलोड करना शुरू करूँगा। और जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता, अभी कोरोना वायरस पेंडेमिक है तो एग्ज़ाम का अभी कोई नोटिफिकेशन तो आया नहीं है, बट ऐसा माना जा रहा है सितंबर में नोटिफिकेशन में, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी यही मेंशन था कि एग्ज़ाम सितंबर में, अगस्त में तो नहीं, सितंबर में और अक्टूबर में प्री और मेंस का एग्ज़ाम होने वाला है। नवंबर तक मेंस का एग्ज़ाम हो जाएगा। तो तैयारी में लगे रहिए सभी लोग और घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो। धन्यवाद।